विकास विरोधी गतिवीधियों में शामिल नकसली अपने वर्चस्व वाले इलाके में फोर्स की पहुँच नहीं चाहते हैं इसलिए लगातार खबर आती रहती है कि नकसलियों ने पहुँच मार्गों को भारी नुकसान पहुँचाया है वे सडकों को खोद कर अपने वर्चस्व वाले इलाकों को सुरक्षित रखना चाहते हैं मगर लगातार फोर्स की कारवाही से 36 गड़ की सडकें सुरक्षित है ऐसी एक तस्वीर सामने आई है जिसमें नक्सली सैकडों की संख्या में ग्रामीनों को लेकर सडक खोदने जा रहे थे तस्वीरें सुकमा जिले के किस्टाराम थाना शेतर के ग्राम पालोडी की बताई जा रहे है नक्सलीयों द्वारा ग्रामीनों को बहला फुसला कर सडक खोदने ले जा रहा था इसी दोरान सेना के ड्रोन ने तस्वीरें उतारी है तस्वीरों में देखा जा सकता है कि सडक पर बड़ी संख्या में लोग चलते हुए आगे बढ़ रहे हैं जिसमें काले वर्दी में नक्सलियों को भी साफ देखा जा सकता है वहीं दूसरे वीडियों में भी नक्सलियों सडकों का मुयायना करते दिखाई दे रहे हैं ताकि ये नक्सलियों सडकों को उढ़ाने के लिए बंप फिट कर सके और इसका खामियाजा हमारे फोर्स को भुगतना पड़े लेकिन जोन में कैद नक्सलियों के करतूत के बाद फोर्स और अधिक चुस्त हो गई है ताकि इन नक्सलियों को मौके पर माकूल जवाब दिया जा सके बास्तराजी स्दर्शे ताकिए राज पी ने मामले के बारे में जानकारी देते हुए बताया कि उक्त वीडियो चार दिन पुराना हो सकता है क्योंकि उसी इलाके में CRPF, STF और DRG के जवानों ने सडक खोधने का प्रयास कर रहे नक्सलियों को खदेडा था। इस दोरान हुई जवर्दस्त मुटभेड में एक नक्सली भी मारा गया, हाला कि मारे गए नक्सली का शव बरामद नहीं हो पाया है, लेकिन नक्सली अपने मनसूबे पर काम्याब नहीं हो पाय है। आईजी ने मताया कि विकास विरोधी नक्सली को आम जनता से कोई लेना देना नहीं, भोले भाले आदिवासियों को बहला फुसला कर सडक खोधने का काम ये किया करते हैं। बस्तर ने नक्सलीयों का सडक काट कर सुरक्षा बलों को अपनी पहुंच से दूर रखना आसान हत्यार रहा है। बेरो रिपोर्ट देस्टीव